जार्खन प्राइविट स्कूल असोशियेशन के धनबाद जीला इकाई द्वारा एक पैदल मार्च निकाला गया वही मार्च के साथ साथ विरोध भी जताया गया देखिए जार्खन प्राइविट स्कूल असोशियेशन के धनबाज जीला इकाई द्वारा सुमवार को उपायुक्त सा धक्षो जीला प्राराम्भिक सिक्षा समिती की बैठक का काला बिला लगा कर और रंधीर वर्मा चौक से उपायुक्त का रहले तक पैदल मार्च कर विरोज जताय गया और उपायुक्त को एक ग्यापन सपाय गया जिसमें आटीए के बिंदू पर विचार कर आज की बैठक को स्थागित करते हुए प्राराम्भिक समिती की कमिटिया को पुना भंग कर पुना स्थागित करने की मांगी गई इस दौरान कहा गया कि आज एसोशियेशन इस का शांती पूर्वक सिक्षक अधिकार अधिनियम का विरोध कर रहा है क्योंकि ये बैठक संब्ध प्राप्त विद्यालों को फाइदा पहुचाने और धनबाज दिले के लगभग आट सो गैर मानता प्राप्त नीजी विद्यालों को बंद करने की साजिश रची जा रही ह जो की वर्तमान में अधिसूचना के अनुसार अनुपारन को लेकर माननिय उच्च नियाले ज्वारखंड सरकार के समक्ष गैर सहायता प्राप्त नीजी विद्याले की एसोशियेशन द्वारा शिकायत वाद दर्ज कराए गया है इसलिए जब तक इसमंद में माननिय उच्च नियाले का निर्णे नहीं आता तब तक माननिता प्राप्त के बिंदू पर विचार करना नया नियोचित नहीं होगा और ये उच्च नियाले का वो मानना समझ हो जाएगा वही जीला सचीव इर्फान खान ने कहा जीला सिक्षा अधिक्षक के द्वारा फिर भी ये बैठक दिखा अगर आटीई 2009 के तहट बड़े विध्यालों को मानत दी जाती है तो एसोशियेशन कोट की शरण में जाएगा और केस दर्ज करेगा बीरो रिपोर्ट, HBR News अगर में जो बैठक बुलाई गई है उसका जार्कन प्राइवेट इस्कूल एसोशियेशन के प्राधिकारी काला विल्डा लगा कर हम दो जिरोद कर रहे हैं क्योंकि 8.2019 संसोधित शिच्छा का अधिकार अधिनियम जार्कन राज में जब लागू किया गिया था तब इसके खिलाब जार्कन प्राइवेट इस्कूल एसोशियेशन ने हाई कोट में जाकर रिट जाची का दायर किया था उस समय हाई कोट के द्वारा पूरे राज में सिच्छा का अधिकार अधिनियम के खिलाफ कोट में एस्टे लगा दिया था क्या सच है क्या जूट अब होगा जो सच वही खबर हम से जूड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और देखते रहे एच्पेर निउस